पीएम ने Xi को आमंत्रित किया। Modi के हमले पर Kanimozhi की चीन दुश्मन नहीं की वापसी। PM Modi ने बुधवार को तमिलनाडु के Tirunelveli में एक सभा को संबोधित करते हुए दावा किया कि सत्तारूढ़ पार्टी ने चीनी रॉकेट का स्टिकर चिपकाया है। DMK सांसद Kanimozhi ने तमिलनाडु सरकार के विज्ञापन में कथित तौर पर चीनी रॉकेट दिखाने की प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की आलोचना पर बुधवार को प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा कि भारत ने Xi Jinping के नेतृत्व वाले देश को अपना दुश्मन घोषित नहीं किया है। उन्होंने बताया कि PM Modi ने भी चीनी नेता को भारत में आमंत्रित किया था। मुझे नहीं लगता कि भारत ने चीन को दुश्मन देश घोषित किया है। मैंने देखा है कि प्रधानमंत्री ने चीनी प्रधानमंत्री को आमंत्रित किया है और वे Mahabalipuram गए हैं, सिर्फ इसलिए कि आप सच्चाई को स्वीकार नहीं करना चाहते हैं। आप ध्यान भटकाने के लिए कारण ढूंढ रहे हैं मुद्दा, उसने कहा। PM Modi ने बुधवार को तमिलनाडु के Tirunelveli में एक सभा को संबोधित करते हुए दावा किया कि सत्तारूढ़ पार्टी ने विज्ञापन में चीनी रॉकेट का स्टिकर चिपकाया है। DMK एक ऐसी पार्टी है जो काम नहीं करती है, लेकिन झूठा श्रेय लेने के लिए आगे रहती है। ये लोग हमारी योजनाओं पर अपने स्टिकर चिपकाते हैं। अब उन्होंने हद पार कर दी है। उन्होंने तमिलनाडु में ISRO launch pad का श्रेय लेने के लिए चीन का स्टिकर चिपका दिया है, PM Modi ने कहा। प्रधानमंत्री ने आरोप लगाया कि द्रमुक अंतरिक्ष क्षेत्र में भारत की प्रगति को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। वे अंतरिक्ष क्षेत्र में भारत की प्रगति को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं हैं और आपके द्वारा भुगतान किए गए करों के साथ वे विज्ञापन देते हैं और उनमें भारत की अंतरिक्ष की तस्वीर भी शामिल नहीं करते हैं। वे भारत की अंतरिक्ष सफलता को सामने नहीं रखना चाहते थे। दुनिया, उन्होंने हमारे वैज्ञानिकों, हमारे अंतरिक्ष क्षेत्र और आपके कर के पैसे का अपमान किया। अब समय आ गया है कि द्रमुक को उनके कृत्यों के लिए दंडित किया जाए, PM Modi ने कहा। Tamil Nadu BJP अध्यक्ष के अन्नामलाई ने कहा कि DMK इसरो द्वारा शुरू की गई रॉकेट सुविधा को रोकना चाहती है। जिस दिन प्रधानमंत्री हमारी तमिल धरती पर हैं और बहुत गर्व के साथ उन्होंने तमिलनाडु के दक्षिणी भाग से भारत की दूसरी रॉकेट लॉन्चिंग सुविधा की आधारशिला रखी है। एक DMK मंत्री एक चीनी रॉकेट के साथ एक पेपर विज्ञापन देते हैं। पृष्ठभूमि। Kanimozhi, जो एक वरिष्ठ सांसद हैं, ने इसका बचाव करते हुए कहा कि चीनी तस्वीर रखने में क्या गलत है, वे हमारे दुश्मन नहीं हैं। DMK rocket लॉन्चिंग सुविधा को यहां आने से रोकना चाहती है और इसके लिए वे किसी भी हद तक जा सकते हैं, अपने आकाओं को खुश करें। अब जब पूरा भारत जश्न मना रहा है कि हम इसे भारतीय तरीके से कर रहे हैं, तो हमारे यहाँ DMK के लोग हैं जो च।
चीन का महिमा मंडन कर रहे हैं, चीनी लोगों का महिमा मंडन कर रहे हैं और उनके झंडे और हर चीज का महिमा मंडन कर रहे हैं। हम उनसे न्यूनतम माफी की उम्मीद करते हैं, द्रमुक सरकार, उन्होंने कहा।